वेरी गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं सुजीत मिश्रा बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने favourite online app Target On पर। स्टूडेंट्स, Allahabad High Court के एग्ज़ाम्स होने वाले हैं और उस एग्ज़ाम की तैयारी हम सभी लोग बहुत शिद्दत से आपको करा रहे हैं और उसी सीक्वेंस में हम हर विषय के हमारे जो एक्सपर्ट्स हैं वो अपने अपने विषय को लेके कैसी परीक्षा में क्वेश्चंस आने वाले हैं ये सारा कुछ आपके लिए हम लोग कर रहे हैं। तो उसी सीक्वेंस में, उसी क्रम में आज इंग्लिश का सेशन मैं लेके आया हूं आपके लिए। दोस्तों, इस एग्ज़ाम में जैसे क्वेश्चंस अब तक के पैटर्न बने हुए हैं आने के, जो जो सिलेबस में मेंशन किए गए हैं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के हिसाब से जैसे क्वेश्चंस की तैयारी आपके लिए होनी है वो क्वेश्चन मैं लेके आज के सेशन में आया हूं और इसी तरह की प्रैक्टिस से हम लोग आपकी चीज़ों को इम्प्रूव करेंगे ताकि आपका एग्ज़ाम बहुत बेहतर रिजल्ट के साथ हम लोगों को मिले। आपकी ख्वाहिश सिलेक्शन पाने की है और हमें हमारी ख्वाहिश है आपको सिलेक्शन दिलाने की। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और इंग्लिश में हम लोग जो टॉपिक, जितने सिलेबस में टॉपिक मेंशन हैं, Allahabad High Court ने जो मेंशन किया है सिलेबस, उसी सिलेबस के हिसाब, हिसाब से हमने क्वेश्चन यहाँ पे दे दिया है। और चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। आप खुद ही देखेंगे, एंजॉय भी करेंगे। तो आज के सेशन का पहला क्वेश्चन, इस तरह से जो क्वेश्चन आता है एग्जाम में वो आपका एरर बेस्ड क्वेश्चन होता है। सेंटेंस को कई पार्ट्स में डिवाइड कर दिया जाता है और हर पार्ट का नामकरण कर दिया जाता है ए बी सी डी से। आपसे उम्मीद ये लगाई जाती है कि सेंटेंस के जिस पार्ट में एरर है वही पार्ट आपका आंसर है। अगर आपको लगता है कि सेंटेंस के किसी पार्ट में एरर नहीं है, एरर फ्री है, तो आपको नो एरर देना है। कब आपके एग्जाम में प्रीवियस ईयर में मैंने कई बार ये देखा है कि कभी क्वेश्चन इस तरह का पूछता है, कभी क्वेश्चन में किसी भी ऑप्शन में नो एरर नहीं होता है। इसका मतलब है कि सारे ऑप्शन को आपको कहीं ना कहीं ये बताना है कि एरर है ही। तो जब आपको ये दे देता है कि सारे ऑप्शन में कहीं ना कहीं एरर है ही है, तो आपका सोचना वन साइडेड हो जाता है कि हाँ कहीं ना कहीं एरर है और मुझे फाइंड आउट कर ही लेना है। लेकिन जब नो एरर दे देता है तो आपको बहुत बैलेंस वे में चलना पड़ता है, ये डिसाइड करना पड़ता है कि भाई गलती हो भी सकती है और नहीं भी। तो चलिए आज का जो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है उसको हम लोग देखते हैं। और ये क्वेश्चन है, in the valley of Qadisha. Qadisha एक घाटी है जो लेबनान में है। लेबनान के उत्तरी एरिया में ये कादिशा एक वैली है, घाटी है। Where the mighty river flow, एक बहुत विशाल नदी बहती है। टू लिटिल स्ट्रीम्स मेट, और वहाँ पे जहाँ पे बड़ी विशाल नदी कादिशा घाटी में बहती है वहीं पे दो छोटी स्ट्रीम्स, धाराएँ आके उससे मिलती हैं। अब यहाँ जरा देखिए, यहाँ लिखा हुआ है मेट, मेट लिखा हुआ है, इसका सीधा सा मतलब ये हुआ कि बात कहाँ की गई है, पास्ट में की गई है। तो सारी बातें पास्ट में होनी चाहिए जी। अगर एक बात यहाँ पे कह रहा है कि मिलती थी, नदियाँ मिलती थी, इसका मतलब है ये पास्ट में है, तो बात पास्ट में हो गई, तो पास्ट में हो गई, तो सारी बातें पास्ट में होनी चाहिए। अब आप जरा यहाँ पे गौर करिए, ये चीजें यहाँ पे फ्लो लिखा हुआ है, यानी ये गलती हो गई पार्ट बी में, ये गलती हो गई पार्ट बी में। और पार्ट बी में एरर आप कहाँ शो करेंगे, यहाँ पे क्या गलती यहाँ दिखाएँगे भाई। अगर मान लीजिए आपको एग्जाम में केवल और केवल इतना सा काम करना है कि ये बता देना है कि इस पार्ट में एरर है, ये तो मैं आपको समझाने के लिए यहाँ करेक्शन कर दे रहा हूँ। ये क्या हो जाएगा, फ्लोड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फ्लोड हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मेट वर्ब की सेकंड फॉर्म है और इससे साफ-साफ पता चल रहा है कि यहाँ पे घटना जो घटी है वो पास्ट में घटी है, तो सब कुछ पास्ट में ही होगा। दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी एरर बेस्ड क्वेश्चन है, जरा यहाँ गौर करिए। The aeroplane not only crashes but also caught fire. अब आप देखिए फिर से सेम सेंटेंस है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ सेंटेंस पढ़ते पढ़ते आइए और यहाँ पे वर्ब की सेकंड फॉर्म है, यानी ये भी पास्ट को इंडिकेट करता है। अब अगर ये पास्ट को इंडिकेट कर रहा है तो इसका मतलब पूरा का पूरा सेंटेंस पास्ट में है, और पास्ट में है तो यहाँ प्रेजेंट वाली वर्ब क्या कर रही है भाई, तो प्रेजेंट वाली वर्ब यहाँ नहीं होनी चाहिए, पास्ट वाली वर्ब होनी चाहिए, क्योंकि आगे का जो वर्ब है वो इंडिकेशन दे रहा है कि वाक्य पास्ट में है। तो यहाँ पास्ट इंडेफिनिट में वाक्य होना चाहिए, यहाँ क्या होना चाहिए, क्रैश्ड। क्या होना चाहिए, ये भी पास्ट में होना चाहिए, और ये दिया हुआ है पार्ट नंबर बी में, तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका पार्ट बी होगा। तो चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ बढ़ते हैं, और क्वेश्चन नंबर तीन कहता है कि ये ब्लैंक को आप इन विकल्पों से फिल करिए, ये खाली स्थान को आप इन विकल्पों से फिल करिए। तो आप इसे पढ़िए और पढ़ने के बाद आंसर करिए कि यहाँ पे क्या होगा। ये है आपका क्वेश्चन टैग, ठीक। अब क्वेश्चन टैग यहाँ यहाँ सारे क्वेश्चन टैग दी। क्वेश्चन टैग क्या होता है? क्वेश्चन टैग बहुत ही शॉर्ट स्ट्रक्चर होता है, बहुत ही छोटा सा स्ट्रक्चर होता है जो कि क्वेश्चन के फॉर्म में होता है, सेंटेंस के आखिरी में लगता है। जैसे मैं ऐसे कहूँ कि आज दिन बहुत अच्छा है न, अब मैंने एक स्टेटमेंट दिया, दिन बहुत अच्छा है और लास्ट में लगा दिया न। ये जो न लगाया यही हिंदी में क्वेश्चन टैग है और यही इंग्लिश में क्वेश्चन टैग बनता है। तो क्वेश्चन टैग सहमति प्राप्त करने का एक बड़ा ही शॉर्ट इंटेरोगेटिव स्ट्रक्चर है जो इंग्लिश में भी हम इस्तेमाल करते हैं और अपने हिंदी में भी हमारा इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पे लिखा है you will come, तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है डी। क्या है भाई? उसका करेक्ट आंसर है डी। अच्छा, ये डी क्यों करेक्ट आंसर हुआ? जरा सा देखिए, एक नियम काम करता है, वो नियम ये है कि सेंटेंस अगर आपका जो भी स्टेटमेंट आपको दिया जाएगा उसका क्वेश्चन टैग बनाना होगा, तो एक नियम ये है कि स्टेटमेंट अगर आपका पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग इसका नेगेटिव बनता है, और अगर स्टेटमेंट आपका नेगेटिव है यानी वाक्य नेगेटिव है तो क्वेश्चन टैग इसका पॉजिटिव बनता है। तो यहाँ पे आप सेंटेंस देखिए, इसमें किसी भी तरह के नेगेटिव वर्ड्स का इस्तेमाल नहीं हुआ है, यानी ये क्या है, सेंटेंस पॉजिटिव है तो जाहिर सी बात है क्वेश्चन टैग नेगेटिव बनेगा। नेगेटिव क्वेश्चन टैग बनाने के लिए क्वेश्चन का फॉर्मेट जब भी हम लेते हैं तो ध्यान रखना दोस्तों, हेल्पिंग वर्ब हमेशा शुरू में आती है, उसके बाद ही हम क्या करते हैं, क्वेश्चन टैग का सब्जेक्ट जो कि हमेशा एक प्रोनाउन होना चाहिए और वही हम लेंगे। तो यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब चाहिए और उसमें नॉट लगा होना चाहिए। तो हेल्पिंग वर्ब तो ये भी है, ये भी है, लेकिन जो हेल्पिंग वर्ब सेंटेंस में आई है वही लेंगे। तो विल, हाँ, अब यहाँ पे ध्यान रखना है, हम सामान्य तौर पे करते क्या हैं कि ये जो will not का शॉर्ट फॉर्म होता है हम विलंट लिख देते हैं। ये सबसे बड़ी भूल है, ये बहुत गलत बात है। हम will not का जो शॉर्ट फॉर्म बनता है वो ये बनता है won't, W O N apostrophe T, ये आपका करेक्ट स्ट्रक्चर है। तो इसके लिहाज से सेंटेंस पॉजिटिव है तो क्वेश्चन टैग नेगेटिव बनेगा और ये बनेगा वॉन्ट you. क्या बनेगा? Want you. Next question पे हम लोग आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है और आपसे कह रहा है कि ये खाली स्थान को फिल करिए। एडमिशन वॉज डैश बाय, अब डैश के बाद लेडीज है, अब वर्ब भी दिया है, ये भी दिया है, तो यहाँ पे जो रिस्ट्रिक्टेड है, रिस्ट्रिक्टेड बाय होगा, रिस्ट्रिक्टेड टू होगा, लिमिटेड बाय होगा, लिमिटेड ऑफ होगा। इसको आप देखिए और बताइए। अब यहाँ पे जब आप गौर करेंगे तो आप ये देखेंगे कि यहाँ इसका जो करेक्ट आंसर होगा रिस्ट्रिक्ट के साथ, ध्यान दीजिएगा, रिस्ट्रिक्ट के साथ हम बाई का भी यूज करते हैं, रिस्ट्रिक्ट के साथ हम टू का भी यूज करते हैं। रिस्ट्रिक्ट का, रिस्ट्रिक्ट के साथ बाई का यूज तब करते हैं जब कोई व्यक्ति किसी चीज में बाधा डाले, यानी बाधा या विघ्न, बाधा पहुंचाना। ठीक, रिस्ट्रिक्टेड बाय का मतलब होता है बाधा पहुंचाना, विघ्न डालना। जैसे अगर हम लिख देते हैं admission was restricted by ladies, तो इसका मतलब है कि लेडीज ने एडमिशन में बाधा पहुंचाया। तो ये अर्थ तो यहाँ नहीं देगा ना। अब रेस्ट्रिक्टेड टू का अर्थ होता है तक सीमित, किसी तक सीमित, किसी तक सीमित, ठीक है ना। तो अब ये अगर ये कहा जाए रेस्ट्रिक्टेड टू, तो इसका मतलब है कि एडमिशन केवल और केवल महिलाओं के लिए था, महिलाओं तक सीमित था। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हम लोगों को मिल रहा है दोस्तों, ये है option number B, restricted to. Clear? तो ये ध्यान रखिएगा रिस्ट्रिक्टेड बाय और रिस्ट्रिक्टेड टू में क्या डिफरेंसेस है, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन ये है, ये आपको एक सेंटेंस दिया है, सॉरी वर्ड दिया हुआ है, लिखा है in the following question out of the four alternative choose the one which best express, which best express the meaning का मतलब है से आपसे सिनोनिम यानी पर्यायवाची पूछ रहा है। कह रहा है कि जो मेन वर्ड दिया गया है उस मेन वर्ड से मिलते जुलते शब्द कौन से हैं ये बताना है आपको। तो आपको बेस्ट एक्सप्रेस द मीनिंग यानी सिनोनिम बताना है। बार्गेन, बार्गेन का मतलब होता है सौदेबाजी करना। जैसे आप करते हैं ना, आप कोई चीज़ लेने जाते हैं तो आप करते हैं कि भैया इसको थोड़ा कम करिए, इतने में दे दीजिए, नहीं इतने में। तो सौदेबाजी जो करते हैं, मोल भाव जो करते हैं, उसी को हम बोलते हैं बार्गेन, मोल भाव, ठीक है, या ये कम ज़्यादा वाला हिसाब किताब रहता है। अब इसी को बोलते हैं नेगोशिएट। क्या बोलते हैं? नेगोशिएट। तो बार्गेन का जो करेक्ट ऑप्शन है वो है, करेक्ट आंसर है नेगोशिएट। अब बाकी के शब्द के मीनिंग भी जानते हैं। डिस्प्यूट का मतलब होता है, हमारा आंसर तो नेगोशिएट है। नेगोशिएट तो अगर आप कहीं जाते हैं तो आप मोल भाव करते हैं तो आप कहते हैं कि भाई नेगोशिएट मत करिए, ठीक है, या नेगोशिएट का ही नाउन फॉर्म है नेगोशिएशन, ठीक है। तो यहाँ पे डिस्प्यूट का मतलब होता है विवाद, ठीक है ना, विवाद यानी कंट्रोवर्सी। सरप्लस का मतलब होता है एक्स्ट्रा, अतिरिक्त, ठीक है। कोई चीज आपको चाहिए पाँच मिल गई सात, तो दो क्या हो गए सरप्लस, तो इसका मतलब होता है एक्स्ट्रा, ठीक है, एक्सेस। और बोनस का मतलब, बोनस अगर हम बात करते हैं तो बोनस होता है एक तरह का इंसेंटिव है जो जनरली कंपनियां या फर्म अपने एम्प्लॉयज़ को देते हैं सैलरी के अतिरिक्त। तो ये बोनस और सरप्लस अगर देखा जाए तो ये क्या होता है, ये एक्स्ट्रा को ही रिप्रेजेंट करता है, तो ये दोनों क्या हो जाते हैं, सिनोनिम हो जाते हैं, ठीक है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, in the following question choose the word opposite. ये देखिए अपोजिट यानी विलोम शब्द पूछ रहा है, कह रहा है ये जो वर्ड हमने दिया है इस वर्ड का अपोजिट मीनिंग क्या है। तो ऑथेंटिक का मतलब क्या होता है, ऑथेंटिक का मतलब होता है प्रामाणिक। और प्रामाणिक जो है या रियल, वास्तविक, ठीक है, वास्तविक, ठीक है, इसी को हम बोलते हैं रियल, ठीक है। तो जो चीजें रियल हैं वही ऑथेंटिक है, इसका उल्टा बताना है। तो डेयरिंग का मतलब होता है, डेयरिंग का मतलब होता है ब्रेव। क्या होता है? ब्रेव, बहादुर, करेजियस, ठीक है। एंटाइसिंग का मतलब होता है अट्रैक्टिव, जो चीज आपका मन मोह ले, आकर्षण कर ले, आपको आकर्षित कर दे। लेजिटिमेट का मतलब होता है रियल, लेजिटिमेट मतलब होता है लीगल। क्या होता है? लीगल, विधिक, कानूनी, मतलब जो चीज कानूनी रूप से, ठीक है, सही है, विधिक है, जायज है, वो है लेजिटिमेट। फिक्टिशियस का मतलब होता है आर्टिफिशियल। क्या होता है? आर्टिफिशियल, फेक, अनरियल। तो आप बहुत कुछ कह सकते। तो ऑथेंटिक का मतलब अगर प्रामाणिक है, रियल है, तो फिक्टिशियस का मतलब क्या होगा? हमारा करेक्ट आंसर या आर्टिफिशियल, फेक, अनरियल, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों ये होगा लास्ट वाला फिक्टिशियस, ठीक है ना, फिक्टिशियस। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन आपके लिए। ये दे दिया है सेंटेंस और कह रहा है कि ये नीचे दिया गया सेंटेंस या तो एक्टिव या पैसिव में है। अगर हमसे ये कह दे कि नीचे दिया गया जो सेंटेंस है वो पैसिव में है तो हम एक्टिव ढूंढ लेंगे, एक्टिव है तो पैसिव में ढूंढ लेंगे। तो अब ये समझाने की कोशिश है, ये कह रहा है कि सेंटेंस या तो एक्टिव या पैसिव में है, चूज द बेस्ट ऑप्शन, यानी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी हो गई है कि आप सेंटेंस को देखें और पहचानें कि ये एक्टिव है कि पैसिव है। अगर आपको लगता है कि ये एक्टिव है तो आप पैसिव वाला ऑप्शन ढूंढिए, पैसिव है तो एक्टिव वाला ऑप्शन ढूंढिए। मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, बहुत इजीली आप सेंटेंस को पहचान जाएंगे।
अगर कोई सेंटेंस पैसिव में है तो वो इस फॉर्मेट में रहेगा, इस फॉर्मेट में बी प्लस we three के फॉर्मेट में रहेगा। अब भाई ये बी क्या है? बी का मतलब है बी की कोई भी फैमिली के, बी फैमिली के कोई भी अगर वर्ब आ गए तो वो पैसिव वॉइस है। तो जरा देखिए बी की फैमिली में कौन-कौन है, जरा देख लेते हैं। बी के परिवार में बी खुद है, बीन है, बीइंग है, इज है, एम है, आर है, वॉज है, वर है। ये देखो इतने लोगों के साथ अगर we three लगा है तो आप उसे सीधे क्या बोल दीजिए, पैसिव बोल दीजिए। जैसे अगर मैं आपसे कहूं कि ध्यान दीजिएगा, be plus V three passive voice है, been plus V three passive voice, being plus V three passive voice है, is plus V three, am plus V three, are plus V three, was plus V three, V three. अब जरा देखिए क्या इस फैमिली का कोई इस जो क्वेश्चन मिला हुआ है इसमें कहीं है? तो आप कहेंगे सर इसमें तो नहीं है। अब नहीं है तो आपको बनाना है। ये है हमारा मस्ट रिड्यूस, ये है हमारा वर्ब, इसको बना दीजिए थर्ड फॉर्म में और इस मस्ट को रखे रहिए, इसके पहले बाद में लगाइए बी फॉर्म और उसके ये लगाइए, ये देखिए बी प्लस we three हो गया। और मॉडल ऑक्सिलरी मस्ट दी हुई है तो आप लगा दीजिए मस्ट बी वी थ्री, तो ये बन गया पैसिव वॉइस। तो वी मस्ट रिड्यूस, तो हमारा पैसिव वॉइस बनेगा we must be reduced. तो जरा देखो मस्ट बी रिड्यूस्ड किसमें आया है, तो मस्ट बी रिड्यूस्ड आया है इसमें। क्या ऐसा ही चीज और ऑप्शन में आया है? पहले में आया है क्या? हमको तो चाहिए मस्ट बी रिड्यूस्ड। क्या ऐसा ए में भी है? नहीं है तो सीधे रिजेक्ट कर दो, एलिमिनेट कर दो, हटा दो। क्या ऐसा इसमें भी आया है? नहीं सर, यहाँ मस्ट दिया हुआ है तो हमें मस्ट ही चाहिए, यहाँ शुड लगा दिया है, इसको रिजेक्ट कर दो। पॉल्यूशन वुड लगा दिया, सीधे रिजेक्ट कर दो, कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं, सीधा ऑप्शन बी को आप आंसर के रूप में ले लीजिए, ठीक है ना। तो पढ़ने के दौरान रूल ऑफ एलिमिनेशन भी लगा के आप अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं, आपको उलझने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। अगला क्वेश्चन ये हुआ, ये सेंटेंस दिया है और कह रहा है कि सेंटेंस के एक हिस्से को हमने अंडरलाइन कर दिया है। अब अगर ये अंडरलाइन हिस्सा, पूरा सेंटेंस नहीं, केवल अंडरलाइन पार्ट अगर ग्रामेटिकली गलत है तो नीचे दिए गए ऑप्शन से इंप्रूव करिए, माने सुधारिए। लेकिन अगर आपको लगता है कि नहीं नहीं, जैसे लिखा है वैसे ही सही है, तो आपको एक ऑप्शन हमेशा मिलेगा नो इम्प्रूवमेंट का। ये ऑप्शन तब देंगे जब आपको ये लगता रहे कि ये जो हाईलाइटेड पार्ट है, अंडरलाइन पार्ट है, ये ग्रामेटिकली फिट है। तो चलिए यहाँ हम लोग देख लेते हैं। तो यहाँ पे लिखा है हर वर्क A great improvement showed last year. मुझे एक बात बताइए, एक सामान्य सेंटेंस का <coughs> सामान्य सेंटेंस का स्ट्रक्चर कैसे बनता है? सब्जेक्ट के बाद वर्ब आना चाहिए और फिर क्या आना चाहिए? ऑब्जेक्ट आना चाहिए। तो यहाँ पे वर्क के बाद सीधे दूसरा नाउन आ गया, जो कि गलत है। हमें वर्ब सब्जेक्ट के बाद वर्ब चाहिए ना, यानी हर वर्क के बाद हमें क्या लगाना है? शोड लगाना है। <coughs> सॉरी, तो हमें शोड लगाना है, तो हमें चाहिए हर वर्क शोड। अच्छा, इंप्रूवमेंट नाउन है तो इसके पहले ये ग्रेट आया है, ये भी ठीक है, लेकिन ये शोड का लोकेशन गलत है। ऐसे कंडीशन में हम वो ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे जिसमें हर वर्क के बाद शोड आया हो। तो यहाँ पे A is the right option, क्योंकि सब्जेक्ट के बाद हमें वर्ब ही चाहिए, तो ये सब्जेक्ट बन गया वर्क और ये बन गया आपका verb. He her work showed a great improvement, उसके काम ने एक बहुत ही शानदार सुधार प्रदर्शित किया, दिखाया या प्रकट किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। यहाँ पे दिया हुआ है ये सेंटेंस एक बार फिर से आपको अंडरलाइन कर दिया और आपसे कहता है कि देखो भाई, अगर इस पार्ट में एरर है तो आप नीचे गए दिए गए एग्जाम्पल से क्या करिए, इंप्रूव करिए, सुधारिए। यानी जिस ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे माना जाएगा उसमें लिखी हुई बात यहाँ आनी चाहिए, लेकिन वैसा नहीं है। अगर आपको लगता है जैसा लिखा है वो ग्रामेटिकली फिट है, नो करेक्शन is required, तो हमेशा आपका आंसर होता है नो इंप्रूवमेंट। तो चलिए पढ़ के देखते हैं कि क्या है। लिखा है will you me visit, ये देखिए will you के बाद फिर से कहता हूं कि सब्जेक्ट के बाद भाई हमारे पास वर्ब आना चाहिए, एक जनरल रूल है, सब्जेक्ट के बाद वर्ब। तो यहां पे वर्ब पहले आया, क्वेश्चन के पहले हेल्पिंग वर्ब। अब सब्जेक्ट के बाद हमें क्या चाहिए, मेन वर्ब चाहिए ना, तो मेन वर्ब यहां पे विजिट है, तो ये यू के बाद हमारा क्या आना चाहिए, विजिट आना चाहिए। और विजिट, और यहां दो वर्ब है, विजिट एंड कम, तो यहां पे कौन सा ऑप्शन सही होगा जरा देखते हैं। Will you come and visit me, will you visit me and come, और will you come and me visit, no improvement. तो इसका करेक्ट आंसर ये होगा कि यू के बाद क्या लगाए, वर्ब लगाए, और वर्ब हमारे पास दो हैं, तो चाहे इसको पहले लगाए चाहे इसको लगाए। तो यहाँ पे अब अगर ऑप्शन ए को लेते हैं तो ये सही हो जाएगा, और इन दोनों वर्ब के बाद बैठा दिया किसको इसने, मी को। तो सब्जेक्ट के बाद will you come and visit me in the hospital, क्या तुम आओगे और मुझे विजिट करोगे अस्पताल में, मुझसे मिलोगे। आगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टेन। अब ये सेंटेंस आपको दे दिया और आपसे कहा कि भाई ये नीचे दिया गया सेंटेंस या तो डायरेक्ट स्पीच में है या तो इनडायरेक्ट स्पीच में है। नीचे दिए गए बेस्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करिए। तो भाई एक बार एक ट्रिक आप हमेशा जानते रहिए कि अगर डबल इन्वर्टेड कॉमास में सेंटेंस बंद है, दोनों सेंटेंस, कोई सेंटेंस स्टेटमेंट लिखा हुआ है और दोनों साइड डबल इन्वर्टेड कॉमास हैं, तो समझ जाइए कि वो क्या है, वो डायरेक्ट स्पीच है। क्या है, कौन सा स्पीच है भाई? डायरेक्ट स्पीच है, हमें उसका इनडायरेक्ट ढूंढना है। तो लिखा है the teacher said the earth moves the the earth goes round the sun. पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। और दोस्तों ये एक यूनिवर्सल ट्रुथ है, ठीक है ना। यूनिवर्सल ट्रुथ बोलो या सिद्धांत बोलो, ये पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। सिद्धांत इसलिए कहेंगे क्योंकि हमें इसे समझना पड़ता है, ये बताया जाता है, प्रूव किया गया है, तब हम जानते हैं। यूनिवर्सल ट्रुथ और सिद्धांतों में यही डिफरेंस है कि यूनिवर्सल ट्रुथ को प्रूव नहीं करना पड़ता है, लेकिन सिद्धांतों को प्रूव करना पड़ता है। बहरहाल तो जब पृथ्वी का ये पता चल गया कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है या चारों ओर जाती है, तो आप मुझे बताइए, ये जब से बात पता चली वो तब से यही है, आगे भी ऐसा रहेगा, जब तक सृष्टि चलेगी तब तक ऐसा ही होगा। यानी यूनिवर्सल ट्रुथ हो, कोई सिद्धांत हो, कोई फैक्ट हो, उसे हम इनडायरेक्ट बनाते समय चेंज नहीं करते हैं। यानी हमारा करेक्ट आंसर वो होगा जिसमें इस पार्ट को, यानी डायरेक्ट स्पीच वाले पार्ट को रिपोर्टेड स्पीच वाले हिस्से को चेंज नहीं किया जाएगा। तो ये देखते हैं, the teacher said that the earth went, देखो चेंज कर दिया, टेंस गलत हो गया, तो ये ऑप्शन नहीं होगा। फिर आया the teacher said that the earth goes round the sun, अब ये इसमें कोई गलती नहीं है, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ये होगा। लेकिन यहाँ रुक जाना, यहाँ पे द अर्थ लिखा हुआ है और दैट नहीं लगाया है, कंजंक्शन that यहाँ चाहिए, क्योंकि कॉमा और डबल इन्वर्टेड कॉमास जब हटाएँगे तो आपको कंजंक्शन that की जरूरत पड़ेगी। The teacher said that the earth goes round the sun, तो यहाँ दैट ना होने की वजह से ये रिजेक्ट हो गया। ये क्या है, इसने भी वेंट लगा दिया तो ये गलत हो गया, तो करेक्ट ऑप्शन आपका क्या हुआ भाई, सी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बार फिर से क्वेश्चन आ गया डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाला, और यहाँ लिखा है he said all the players must report in time. All the player, he said, अब आपको क्या करना है, सीधे अब मस्ट मस्ट चेंज जनरली नहीं होता है, मस्ट मस्ट ही होता है, लेकिन अगर मस्ट कभी भी चेंज होना चाहेगा ना तो वो किसमें चेंज हो सकता है, जानते रहिए हैड टू में। किसमें चेंज होता है, हैड टू में। तो जरा देख लेते हैं। लिखा है he said that all the player must to go. अगर मस्ट रिपोर्ट बोल देता तो क्वेश्चन विवादित हो जाता, क्योंकि ये भी सही होता, क्योंकि मस्ट मस्ट में ही रहता है। He said that all the players had to, देखिए हैड टू आ गया, had to report in time. अब जरा देख लेते हैं कहीं और हैड टू तो नहीं लगा है हमारा ऑप्शन। देखिए जब भी आपको करेक्ट ऑप्शन मिल जाए, अगर मान लीजिए पहले में मिल गया, दूसरे में मिल गया, तो भी आप नीचे के अन्य ऑप्शंस तक पहुँच जाया करिए, कहीं ऐसा ना हो उससे बेहतर ऑप्शन हो। हो सकता है कुछ चीज़ें उसी तरह की मैच कर जाएं, तो ये देखना जरूरी होता है। तो हमारा आंसर ऑप्शन मिल गया, लेकिन और इसमें हैड रिपोर्टेड लिखा है तो ये गलत है। आगे यहाँ पे मस्ट बी रिपोर्टेड है, ये भी गलत है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या है, करेक्ट ऑप्शन हमारा बी है। आगे यहाँ पे एक बार फिर से क्वेश्चन आ गया, एरर बेस्ड क्वेश्चन आपके एग्जाम में आता है, तीन क्वेश्चन एटलीस्ट आपके एरर बेस्ड आएंगे। तो यहाँ पे लिखा हुआ है had Mukesh work hard he would have got a distinction in the exam. अब आप देखिए एक नियम जानिए कि हैड जब भी हम लोग लगाते हैं ये हमेशा पेयर करता है वर्ब के थर्ड फॉर्म के साथ परफेक्ट टेंस बनाने के लिए। अब यहाँ पे देखा जाए तो ये हैड दो दोहरी भूमिका अदा कर रहा है। यहाँ पे एक ये हेल्पिंग वर्ब की तरह भी काम कर रहा है और एक ये कंजंक्शन if की तरह भी काम कर रहा है, ठीक है ना। इसका अर्थ इफ यानी यदि, यदि मुकेश कड़ी मेहनत किया होता he would have got distinction in the exam, तो उसे डिस्टिंक्शन मिलते परीक्षा में। तो यहाँ पे गड़बड़ी आपको दिखेगी वर्क में, वर्क यहाँ थर्ड फॉर्म में होना चाहिए था, जबकि क्या है ये फर्स्ट फॉर्म में है, यानी गलती ए पार्ट में आप दिखाए होंगे और यही आपका क्या है करेक्ट ऑप्शन है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, एक बार फिर से एरर बेस्ड क्वेश्चन आपके सामने है। The beggar thanks him a lot for the help. अब आप गौर करिए सेंटेंस में भिखारी ने मदद के लिए, अभी आप हिंदी भी बोलेंगे तो आपको लगेगा भिखारी ने मदद के लिए धन्यवाद किया, करता है नहीं, क्योंकि हेल्प हो चुकी है, हेल्प रेगुलर वे में नहीं हो रही है। एक बार हेल्प हो गई, इसका मतलब है कि ये वाला जो पार्ट है वो गलत है। यहाँ thanks की जगह क्या होना चाहिए, लॉजिकली थैंक्ड होना चाहिए, क्योंकि वो thank, अच्छा किसी को धन्यवाद कब देते हैं आप? जब आपको मदद मिल चुकी होती है उसके बाद। तो यहाँ पे थैंक्ड इसीलिए क्या होगा, वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है ना। सो नेक्स्ट आगे आया वर्ड एरर, स्पेलिंग करेक्शन का है। आपसे कह रहा है कि ये नीचे दिए गए uh, जो चार ऑप्शन है इसमें which only one word is correctly spelled, कह रहा है कि एक ही शब्द ऐसा है जो सही स्पेलिंग में लिखा हुआ है। फाइंड द करेक्टली स्पेल्ड, ध्यान दीजिएगा कभी लिख के आता है करेक्टली स्पेल्ड, कभी लिख के आता है इनकरेक्टली। बहुत ध्यान से पढ़िएगा एग्जाम में। अगर आएगा करेक्टली स्पेल्ड तो वो स्पेलिंग सेलेक्ट करेंगे जो आपको करेक्ट समझ में आता है, और इनकरेक्टली पूछेगा तो इसका मतलब सारे सही दिया है, एक ही गलत दिया है, ठीक है ना। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा आ, ये गलत है, ये करेक्शन नहीं होगा। फैक्सीमिली होता है, फैक्सीमिली, तो फैक्सीमिली का जो करेक्ट आंसर है वो ये है, ठीक है ना। फैक्सीमिली का मतलब होता है किसी भी चीज का एग्जैक्ट कॉपी, एग्जैक्ट प्रतिरूप, ठीक है ना। तो फैक्सीमिली होता है, ये स्पेलिंग ये करेक्ट है, F A C S I M I L E, इसका उच्चारण करेंगे फैक्सिमिली, ठीक है, ओके। नेक्स्ट फिर से वही स्पेलिंग आ गया और पूछ रहा है कि जो करेक्टली स्पेल्ड हो, जो सही लिखा हो वही आपका आंसर है। तो इसका जो करेक्ट आंसर है एक्वेरियम होता है, बी होता है। एक्वेरियम वो जो शीशे की पेटी टाइप की होती है जिसके अंदर मछलियाँ पाली जाती हैं, आपने देखा होगा बहुत रंग बिरंगी मछलियाँ आप देखते हैं कहीं रखा रहता है और उसके अंदर बहुत वैरायटीज़ ऑफ फिशेस जो है आपको दिखाई पड़ती हैं। तो ये एक्वेरियम कहलाता है, वो ग्लास वाला जो रहता है, ठीक है ना। आगे आपसे पूछ रहा है in the following seven questions out of the four alternative choose the one which can be substituted for the given word और सेंटेंस। कह रहा है कि ये जो इसको बोलते हैं वाक्य के लिए एक शब्द या अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, इसमें क्या होता है कि एक पूरे सेंटेंस के बदले कौन सा एक वर्ड आप यूज कर दोगे जो पूरे सेंटेंस के लिए यूज हो सकता है। तो ये हम लोग हिंदी में भी करते रहते हैं, वाक्यांशों के लिए एक शब्द, वाक्य के लिए एक शब्द। चलिए देखते हैं। A recurrent compulsive urge to steal, मतलब चोरी करने की जो आपके अंदर उत्कंठा उठती है, मतलब आपके अंदर नहीं, उत-, किसी के अंदर चोरी करने का यार मौका मिला है, मार दो, ये, ये जो फीलिंग आती है, चोरी करने का जो उत्कंठा आती है, उसे हम क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं क्लैप्टोमेनिया। इसको याद रखिएगा। कहीं भी वर्ड अगर लगा है सफिक्स के रूप में, सफिक्स किसे बोलते हैं? जो शब्दों के बाद में लगे वो सफिक्स है और जो पहले लगे वो प्रीफिक्स है। मैनिया जब किसी के, अ, साथ जुड़ता है तो मैनिया का मतलब होता है सनक। क्या होता है? सनक, पागलपन, ठीक है, किसी चीज का उन्माद। आप व्यक्ति सनक जाता है, यार मौका मिला है चोरी का, मतलब उसको चोरी करने के प्लान से वहां नहीं गया है, लेकिन जब दशा परिस्थिति देखा तो उसके अंदर चोरी करने की प्रबल इच्छा जग गई, प्रबल इच्छा, सनक जग गई, तो उसे हमने क्या बोल दिया? क्लैप्टोमेनिया। उसको बोलते हैं क्लैप्टोमेनिया। करेक्ट आंसर है ये। न्यूमोनिया एक बीमारी का नाम है जिसमें फेफड़े इन्फेक्टेड हो जाते हैं, ठीक है। निम्फोमैन, निफ, निम्फोमैनिया यहाँ दिया हुआ है, तो निम्फोमैनिया ये भी एक तरह का सनक है। इसके अंदर क्या होता है कि व्यक्ति जो होता है निम्फोमैनिया में, ये अपोजिट जेंडर दूसरे के प्रति बहुत ही दूसरे तरीके से, मतलब कि अट्रैक्ट, अट्रैक्शन के भावना से, लस्ट के भावना से, ये ज़्यादा फिट शब्द है, लस्ट के भावना से बार-बार उसकी ओर आकर्षित होता है, उसको बोलते हैं निम्फोमैनिया। वो सनक आता है। इंसोमैनिया जो होता है ये होता है अनिद्रा की जो एक तरीके का बीमारी होता है, उसको बोलते हैं। आजकल ज़्यादातर लोग इंसोमैनिया से ग्रसित हैं, ठीक है ना। आगे यहाँ दिया हुआ है, In the following questions, out of the four alternatives, choose one which can be substituted. फिर वही चीज है, दूसरा दे रहा है act of injuring others reputation, किसी के रेपुटेशन को, किसी की प्रतिष्ठा को क्या करना, किसी की प्रतिष्ठा को आहत करना, इंज्योर करना, क्षति पहुंचाना, बाय एनी स्लैंडरस कम्युनिकेशन। उस स्लैंडरस का मतलब होता है भद्दा, खराब, गंदा बोलकर किसी के प्रतिष्ठा को खराब करने को क्या बोला जाता है? क्या आ, क्या इसे ऑर्केस्ट्रेशन बोलते हैं? जी नहीं। मिसरिप्रेजेंटेशन बोलते हैं? नहीं। एबरेशन बोलते हैं? नहीं। इसे बोलते हैं डिफेमेशन। क्या बोलते हैं? डिफेमेशन, मतलब मानहानि, उसके सम्मान को, उसकी प्रतिष्ठा को चोट पहुंचाया गया, तो ये हो जाता है डिफेमेशन। करेक्ट आंसर जो होगा इसका वो डिफेमेशन होगा। ठीक है, अच्छा आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन है फिर से वही, नॉट सूटेबल फॉर ईटिंग, जो खाने के लिए उपयुक्त न हो। तो जो खाने के लिए उपयुक्त न हो वो क्या है? वो है अनईटेबल। देखिए कन्फ-, बहुत तगड़ा फंसाया है, अनईटेबल, ज्यादातर लोग यही फंसते हैं। इसका करेक्ट आंसर है इनएडिबल। क्या होता है? इनएडिबल, जो खाने योग्य न हो, तो not suitable for eating, uneatable नहीं होता है, ये गलत शब्द ही है। ठीक है, टेस्टलेस का मतलब होता है स्वादहीन, ये होगा। स्पाइसी मतलब होता है मसालेदार, तो ये भी नहीं होगा। आगे, medical study of skin and diseases, skin और डिजीज, स्किन के डिजीज यानी चर्म के रोगों का जो, अ, मेडिकल स्टडी होता है उसे क्या कहते हैं? आप एक नियम जान लो, अ, एक रूट जान लो, नियम मत जानो, रूट जान लो। डर्म या डर्मा किसी भी वर्ड में जुड़ा हुआ हो तो ये समझ लेना ये बात करेगा स्किन, किसकी बात करेगा? स्किन की बात करेगा। अब यहाँ पे डर्मेटोलॉजी यानी स्किन का, देखो डर्म और लॉजी का मतलब होता है, लॉजी या लोगस लैटिन भाषा का रूट है, इसका मतलब होता है स्टडी, यानी डर्मेटोलॉजी यानी स्किन का अध्ययन। तो डर्मेटोलॉजी, और ये कह भी रहा है कि जो चिकित्सा विज्ञान का अध्ययन है किसका, स्किन का, और स्किन का और उसके डिजीज का, तो उसे हम क्या बोलते हैं? डर्मेटोलॉजी। तो लॉजी कहीं भी लिखा हो तो समझ लेना भाई कि वो क्या है, स्किन से रिलेटेड बात करेगा। ठीक, अच्छा, ऑर्थो लगा हो अगर कहीं पे ये वर्ड लिखा हो, क्या लिखा हो? ऑर्थो, ठीक है, तो ये समझ लेना ये बात करेगा हड्डियों की, बोन की बात करेगा। किसकी बात करेगा? ये बात करेगा हड्डी की। तो कहीं लिखा रहता है ना, ये देखो लिखा है ऑर्थोपेडिक, इसका मतलब होता है हड्डी का डॉक्टर, ठीक है, या हड्डी की विज्ञान। एंडोक्राइनोलॉजी, इसका मतलब होता है अंतःस्रावी जो ग्रंथियां हैं या हार्मोनों का जो स्टडी किया जाता है, अलग-अलग शरीर में हार्मोन्स हैं, उन हार्मोनों का जो स्टडी होता है उसे हम बोलते हैं एंडोक्राइनोलॉजी। आगे गायनेकोलॉजी, गाइन का मतलब होता है, देखिए ये भी एक रूट है, जी वाई N E, gyne का मतलब होता है वुमन, औरत, महिला, ठीक है। और लोग गायनेकोलॉजी का मतलब होता है स्त्रियों से रिलेटेड जो डिजीजेज होती हैं उनका अध्ययन, यानी स्त्री रोग से जुड़े हुए चीज़ों का जो अध्ययन होता है वो गायनेकोलॉजी कहलाता है। तो ये चीज़ आपने ये देखा डर्मेटोलॉजी, तो डर्म माने स्किन, ऑर्थो माने हड्डी, बोन, एंडोक्राइन मतलब हार्मोनों का अध्ययन, अंतःस्रावी गायनेकोलॉजी मतलब स्त्रियों से रिलेटेड जो समस्याएं होती हैं उनके रोगों का अध्ययन। अगला क्वेश्चन अभी वही है, a person who enters without any invitation, बिन बुलाया मेहमान के लिए एक शब्द क्या है? मतलब उसको इनविटेशन नहीं मिला फिर भी घुस आया। बहुत सारे जगह होता है, शादियों में देखिए बिन बुलाए लोग पहुंच जाते हैं, उसे क्या बोला जाता है? उसे बर्गलर बोला जाएगा, वंडल बोला जाएगा, इंट्रूडर बोला जाएगा, थीफ बोला जाएगा, तो उसको बोला जाएगा इंट्रूडर। क्या बोलता है? इंट्रूडर। कहीं भी बिन बुलाए कोई घुस आया आपके यहाँ, वो इंट्रूडर है। कहीं आप पहुंच गए, आप इंट्रूडर हैं। तो इंट्रूडर का मतलब होता है जहां पे बिना बुलाए कहीं कोई प्रवेश कर जाए। बर्गलर का मतलब होता है, हिंदी में बोलते हैं उसे सेंध मार, ये चोर की वैरायटी है, ये घर को, खिड़की को तोड़ेगा, छेद कर देगा, होल करके घुस जाएगा, तो ये सेंधमार कहलाता है। ये भी चोर की वैरायटी है बर्गलर। वंडल उपद्रवी होते हैं, ठीक है ना, उपद्रवी होते हैं। और कैसे उपद्रवी होते हैं? जो पब्लिक प्रॉपर्टी को हानि पहुंचाते हैं। ये ऐसे उपद्रवी होते हैं जो क्या डैमेज करते हैं? पब्लिक प्रॉपर्टी, पब्लिक प्रॉपर्टी। जैसे आप देखिए ना, कभी-कभी क्या होता है कि जो कुछ लोग होते हैं उनको लगता है इसमें मेरा थोड़ा ही कुछ है, तोड़ दो उसको। लैंप लगा है, स्ट्रीट लैंप को तोड़ दिया, निशाना बनाया, पत्थर से तोड़ दिया। तो पब्लिक प्रॉपर्टी को ये क्या करते हैं? नुकसान पहुंचाते हैं। थीफ मतलब चोर होता है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। The second pigeon, अब देखिए यहाँ पे फिर से इंप्रूवमेंट ऑफ सेंटेंस का क्वेश्चन आया, इस पार्ट को अंडरलाइन कर दिया गया है और आपसे कह रहा है कि बताइए अगर ये पार्ट पूरे सेंटेंस में नहीं, ये पार्ट ग्रामेटिकली अनफिट है, करेक्ट नहीं है, तो नीचे दिए गए विकल्पों से इसे करेक्ट करिए। लेकिन अगर लगता है कि ये जैसा है वैसा ही सही है, तब आपको आंसर देना होगा कि सुधारने की जरूरत नहीं है। तो जरा सा यहाँ देख लेते हैं। The second pigeon, pigeon मतलब कबूतर होता है। Second pigeon flew जस्ट एज, तभी उड़ा, just as the first pigeon had flown. आपको एक रूल बताता हूं, किसी भी नाउन का बार बार रिपीटेशन नहीं होना चाहिए, पुनरावृत्ति नहीं होना चाहिए। नाउन के बार बार यूज होने को रोकने से के लिए ही निर्माण किया गया है, बनाया गया है प्रोनाउन को। प्रोनाउन को बता, बनाने का मकसद ही है कि नाउन का यूज बार बार न हो, इससे बचे। तो यहाँ पे पीजन आ गया है तो ये नाउन रिपीट हो गया है, तो हमें वो ऑप्शन लेना है जिसमें नाउन रिपीट ना हो। एक चीज। दूसरी चीज, यहाँ पे वर्ब भी रिपीट कर रहा है, नाउन भी रिपीट कर रहा है, वर्ब भी रिपीट कर रहा है। और जब वर्ब रिपीट करता है तो हम आगे क्या करते हैं, केवल और केवल हेल्पिंग वर्ब से काम चलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे ये सी। अब ये वन कौन है? ये वन है पीजन, कबूतर। हैड डन मतलब जैसा उसने किया। The second pigeon flew just as the first, first one, first one माने फर्स्ट पीजन हैड डन, जैसा उसने किया था। जैसे मैं कहूं मैं चाय पीता हूं, तो आपने कहा सो I do. अब आप पीने को फिर से रिपीट न करें, फिर से रिपीट अगर आप डू न बोलते तो इसका क्या मतलब, आपको पूरा सेंटेंस फिर से टी, I take T, मैं चाय पीता हूं, तो आपने कहा मैं भी पीता हूं। अब मैंने कहा I take T, आपने कहा I also take T, तो टेक टेक दो बार हो गया, रिपीट हो गया, वर्ब रिपीट हो गया, और यहां टी टी, ठीक है ना। तो आपने क्या कहा, मैंने कहा I take T, आपने कहा सो do I, मैं भी वैसा ही करता हूं, ठीक है। तो यहाँ पे ये ध्यान दीजिएगा, करेक्ट ऑप्शन ये है। और इस तरह के बेहतरीन क्वेश्चंस आप देखते जाइए, आप भी आगे मिलेंगे। It's high time that you go home, इसका जो करेक्ट आंसर होगा, आप जान लीजिए, ये कभी भी किसी भी सेंटेंस की शुरुआत अगर ऐसे हो, इट्स यहाँ लिखा हुआ है it is high time, इसी का शॉर्ट फॉर्म it's है, ठीक है ना। It is high time, it is time, अगर किसी भी सेंटेंस की शुरुआत ऐसे होती है it is time, ठीक है, तो याद रखिएगा इसके बाद जो भी सेंटेंस का क्लॉज आएगा क्लॉज मतलब वाक्य का टुकड़ा आएगा, वो पास्ट इंडेफिनिट में लिखा जाएगा। और पास्ट इंडेफिनिट कैसे लिखा जाता है भाई? वर्ब के सेकंड फॉर्म के प्रयोग से। तो गो का सेकंड फॉर्म क्या होना चाहिए साहब? गो वेंट होना चाहिए। तो यहाँ पे करें, ये आप रूल जान लीजिए, इट इज हाई टाइम। इसका हाई टाइम का मतलब ऊंचा समय नहीं होता है, ये ऊंचा समय है। ये थोड़ा कंफ्यूजिंग इसलिए हो जाता है क्योंकि शुरुआत होती है इज प्रेजेंट वाली चीजों से, लेकिन हम आगे पास्ट की क्लॉज यूज करते हैं। इसका अर्थ होता है सही समय पर, उचित समय पर, सही समय पर हमने उन्हें इन्फॉर्म कर दिया। देखिए हिंदी भी बोल रहे हैं तो इस सही समय बोलने के बाद हम पास्ट में चले जा रहे हैं। ये बात समझ में आई? आगे क्वेश्चन नंबर एट, इट, देखिए यहाँ पे एक एरर है, इसको पहले करेक्ट कर लेते हैं, फिर इसके बाद हम लोग क्वेश्चन करते हैं। ये इट नहीं है, ये है इफ, ठीक है, ये इफ है, ठीक, नियम जानो। If I will get an opportunity, अगर मुझे अवसर मिलता है या मिलेगा, I shall attend the seminar, मैं सेमिनार अटेंड करूंगा। एक नियम जानिएगा कि अगर कंडीशनल क्लॉज बनता है, ठीक है ना, कंडीशनल क्लॉज बनता है तो उसमें हम लोग क्या दिखाते हैं, इफ को दिखाते हैं। इफ को अगर दिखाएंगे तो ये कंडीशन बना देगा और इसको कंडीशनल कंजंक्शन कहते हैं। अगर इफ वाला, ध्यान दीजिएगा, इफ वाला क्लॉज प्रेजेंट इंडेफिनिट में रहेगा तो दूसरा क्लॉज फ्यूचर इंडेफिनिट में या किसी भी सूटेबल मॉडल ऑक्सिलरी को लगा के बनाया जा सकता है। ध्यान रहे, इफ वाले क्लॉज में कभी विल शैल ही नहीं, किसी भी मॉडल ऑक्सिलरी का यूज नहीं होगा। इसने क्या लगा दिया, विल लगा दिया, यही इसकी गलती है, ठीक है ना। तो हमेशा याद रखिएगा कि इफ, ये ट्रिक जान लीजिए, इफ के साथ कभी भी कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी का इस्तेमाल नहीं होता है कंडीशनल में, तो ये आपको याद रखना होगा। तो यहाँ पे विल अगर हटा के केवल गेट यूज किया जाए तो हमारा काम हो जाएगा। तो यहाँ पे get is the right option, ठीक है, गेट हमारा करेक्ट ऑप्शन है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आफ्टर मच कंटेम्पलेशन, कंटेम्पलेशन मतलब होता है विचार, ठीक है, आफ्टर मच कंटेम्पलेशन, बहुत अधिक विचार करने के बाद, द टू राइवल्स मतलब दो विरोधी, विरोधियों ने निर्णय लिया टू बरी द हैशेट, ठीक है, एंड वर्क इन यूनिसन, कि भैया तमाम खूब मशक्कत, मशक्कत के बाद, खूब विचार विमर्श के बाद दो विरोधियों ने यह निर्णय लिया कि चलो यार अपनी इन जो दुश्मनी है इसको हम लोग ख़त्म कर देते हैं, ठीक है, और ख़त्म करके हम लोग एक साथ काम करते हैं। तो ये मुहावरा है, ये ईडियम है, ये कह रहा है ईडियम एंड फ्रेजेस। तो इस ईडियम का, इस मुहावरे का क्या अर्थ निकलता है कि भैया चलो सब भुला दो यार और उसके बाद हम लोग एक साथ होके काम करते हैं। गेट रिकनसाइल्ड मतलब एक साथ हो जाना या समझौता कर लेना। तो जी हाँ, इसका यही आंसर तो निकल रहा है, ठीक है, A is the right answer. Go their own way कैसे होगा, जब एक साथ आ रहे हैं तो वो अपने अपने रास्ते थोड़े जाएँगे। हाइड दियर सेक्रेट, सेक्रेट यहाँ छुपाने से मतलब नहीं है। डिफीट दियर एनिमीज, जब वो एक साथ हो ही रहे हैं तो हराने और जीतने की बात ही खत्म हो गई है ना। आगे आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन, और ये है एन एक्स टू ग्रिंड, ठीक है ना, इसको बोलते हैं अपना उल्लू सीधा करना, यानी अपने स्वार्थ की पूर्ति करना। एन एक्स टू ग्रिंड का अर्थ होता है, ठीक है ना, इसको ग्रिंड भी बोलते हैं, ग्राइंड भी बोलते हैं, ठीक है, तो आप जैसे उच्चारण करोगे ठीक है। इसका अर्थ क्या है, एन एक्स टू ग्रिंड का मतलब होता है कि अपना उल्लू सीधा करना, अपना काम निकालना, यानी पर्सनल एंड टू सर्व, अपना हित जिसमें छिपा है, अपने पर्सनल एंड को, हमारा जो पर्सनल, हमारा जो स्वार्थ है उसकी जो पूर्ति कर दे वही है एन एक्स टू ग्रिंड, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये रहा आज के सेशन के क्वेश्चंस जो आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से बेहद इंपॉर्टेंट है, और मैं दावे के साथ कहूँगा कि इसी तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आएँगे। अगर इस तरह की आप बेहतरीन प्रैक्टिस कर लेते हैं इन क्वेश्चंस की, तो इन्हीं क्वेश्चन से आपका बहुत कुछ तैयार हो जाएगा आपकी परीक्षा के लिए। तो चलिए आज का सेशन यहीं पे ख़त्म होगा। ऐसे तमाम सेशंस मैं लेके आता रहूँगा आपके लिए ताकि आपकी बेहतर तैयारी हो जाए। तो चलिए आपसे मिलते हैं अगले टर्न में। आप लोगों को दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएँ और बधाइयाँ। मिलते हैं आपसे अगले सेशन में। Thank you so much.